पॉइंट से पे चलते हैं और पहला कुश्ण लेकरा के एक अनुक्रम दिया है जिसका एनवा पद दिया है यहां पे 2 का पावर 3N into minus 5 का पावर N क्या यहां अनुक्रम GP में है यदि है तो इसका GP का सार्व अनुपात निकालना है चलिए ना पहले 2 कम से कम 3 पर इसमें निकालोंगे इन बराबर 1 पर 2 पर और 3 पर एक करके 1 रखेंगे तो 2 का पावर 3 into minus 5 का पावर 1 यानि हो जागा 2 का पावर 3 नर्गुना में minus 5 तो यह हो जागा 8 और यह minus 5 तो minus 40 अजाएगा अब चलिए इसके बाद क्या रखते हैं 2 पर तो 2 रखेंगे तो यहां हो जाएगा 2 3 का पावर 2 का पावर 3 into 2 है ना यहां रखेंगे और into में minus 5 का पावर 2 तो यह 2 का पावर 6 हो जाएगा है ना और minus 5 का square तो plus का 25 हो जाएगा चलिए यहां पे 2 का पावर 6 कितना आजाएगा तो 2 का पावर 6 आजाएगा 64 और गुना में है पाचीश तो पाचीश में 64 से गुना कर दिजिए 1600 आजागा ना यहां से 1600 आजागा फिर चलिए उसके बाद तीसरा निकालते हैं तो 2 का पावर 3 इंटू 3 इंटू 5 का पावर 3 इन होगा तो यहां हो जागा 2 का पावर 9 और इंटू में माइनस 5 का क्यूब माइनस 125 तो 2 का पावर 9 इन कितना हो जागा आपका 2 का पावर 9 512 आएगा हाणा हो जागा 512 और गुणा में माइनस 125 गुना कर दिदे तो ही आजागा माइनस का 64000 ठीक है तो अब चेक करना होगा ना यहां A1 A2 A3 आ गया तो तो common ratio यानि A2 by A1 पहले चेक करते हैं यानि हो जाएगा आपका कितना 600 और बागा में माइनस 40 कर जागा कितना बार में 40 बार में ठीक है यानि कि माइनस का 40 आ गया और यहा आर बराबर A3 by A2 भी दोता है 2 0 2 0 कर गया 64 44 40 यहां भी आगा माइनस 40 तो दोनों जगा तो शार्व अन्तर जो है सारव अनुपात जो है सेम आ गया इसलिए इसलिए अनुकरम क्या है अनुकरम GP में है और common ratio आ रहा है सारव अनुपात है ना सारव अनुपात जो आ रहा है माइनस चाली सुट आगा समाज जगाना को सलो